हम क्या टॉपिक आज कवर करने वाले हैं? हम स्टार्ट करने वाले हैं modern physics. बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है स्टूडेंट्स। सो modern physics में आज के सेशन में मैं दो बेसिक टॉपिक्स डिस्कस करूंगा। सबसे पहला तो है मेरा डुअल नेचर, डुअल नेचर को डिस्कस करूंगा। सेकंड आ जाएगा मेरा atomic model. So, uh, dual nature की अगर मैं बात करूं, डुअल नेचर बेसिकली किससे रिलेटेड है, ये बताता है कि यार पूरा का पूरा चैप्टर इस पे रिलेटेड है कि लाइट के दो नेचर होते हैं, पार्टिकल नेचर भी होता है और कौन सा नेचर होता है और वेव नेचर भी होता है। ये हो जाती है मेरी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। कई कई बार थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी की वैल्यू दे देते हैं और फिर आपसे केस पूछते हैं तो वर्क फंक्शन बता सकते हो क्या? यस, एच को मल्टीप्लाई करना है, बस सिंपल। ये ऑब्वियसली अगर ये इंटेंसिटी बढ़ा दोगे ज्यादा इलेक्ट्रॉन आएंगे, ज्यादा इलेक्ट्रॉन आएंगे तो फोटो करंट भी ज्यादा बढ़ेगा। सो देखो होता क्या है, फ्रीक्वेंसी बढ़ाने से क्या सैचुरेशन करंट बढ़ेगा? नहीं, ये तो तभी बढ़ेगा जब ज्यादा फोटोन स्ट्राइक करेंगे, मतलब इंटेंसिटी बढ़ाने पे होगा। तो इंटेंसिटी बढ़ाने पे सैचुरेशन करंट बढ़ेगा, बिल्कुल बढ़ेगा। और ये माना भी जाता है कि भाई रेडिएशन प्रेशर है, जब भी आप स्पेस में कहीं भी सैटेलाइट लॉन्च करते हो एक रेडिएशन प्रेशर होता है। हम पे सूरज की लाइटें गिर रही है, हम पे भी रेडिएशन प्रेशर लग रहा है, जेन्युइन बात है, लगता है, इंटेंसिटी कम रहती है बट लगता तो है ही। जिस शेल में इलेक्ट्रॉन घूम रहा है वो स्टेशनरी ऑर्बिट्स कहलाते हैं, स्टेबल ऑर्बिट्स हैं। वहां घूमते समय वो अपनी एनर्जी नहीं एमिट करेगा, कोई ईएम वेव एमिट नहीं करेगा। तो पहला क्लॉज तो सेव हो गया कि स्टेबिलिटी ऑफ एटम पे बात आ गई। चार पे है तो चार से डायरेक्ट एक पे आएगा या तीन पे आएगा, फिर तीन से एक पे आएगा, या फिर चार से दो पे आएगा, एक पे आएगा, कैसे आएगा कुछ नहीं बताता। उसने बोल दिया इतने स्पेक्ट्रल लाइन पॉसिबल है, तो भाई किस पे क्या फैक्टर रहेगा वो नहीं बताता। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I suppose आप सब बढ़िया हो और my name is Adarsh Rai. आप सभी को मेरा नमस्कार। जैसा कि आप जानते हैं, हम एनसीईआरटी सारांश की एक बहुत ही बेहतरीन सीरीज रन कर रहे हैं और बस अब उसका तो एंड आने वाला है। और एंड के साथ ही हम क्या टॉपिक आज कवर करने वाले हैं, हम स्टार्ट करने वाले हैं modern physics. बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है स्टूडेंट्स, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है NEET के रिस्पेक्ट से, क्योंकि NEET में हर साल इससे क्वेश्चन आता ही है। तीन सवाल आप एक्सपेक्ट करके चलो modern physics से आएंगे ही आएंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, इतने इजी क्वेश्चन होते हैं, इतने लड्डू क्वेश्चन होते हैं, और यहाँ ये बस पूरा का पूरा फॉर्मूला बेस्ड चैप्टर है पूरा। यहाँ पे आपको कोई ज्यादा, अ, ट्रिकी एलिमेंट्स नहीं दिए जाएंगे, कोई ज्यादा out of the box thinking, critical thinking के एस्पेक्ट से क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, डायरेक्ट फॉर्मूले पे बेस्ड क्वेश्चन है। फॉर्मूला आता है तो भाई आराम से सोल्यूशन निकल जाएगा। और हम देखेंगे इस पूरे सेशन में कि क्या सारी बातें हैं, क्या सारी बातें हैं करने की modern physics में, यहां हम कौन-कौन से टॉपिक्स कवर करने वाले हैं। सो modern physics में आज के सेशन में मैं दो बेसिक टॉपिक्स डिस्कस करूंगा। सबसे पहला तो है मेरा डुअल नेचर, डुअल नेचर को डिस्कस करूंगा। सेकंड आ जाएगा मेरा एटॉमिक मॉडल।
जिसमें एटॉमिक मॉडल में बोहर मॉडल सबसे इंपॉर्टेंट है, उसको मैं कवर करूंगा, उसकी सारी डिटेलिंग को हम जानेंगे। और बस यार अगर इन दो को कवर कर लिया तो समझो डुअल नेचर से तो पक्का दो क्वेश्चन आते हैं, पक्का दो क्वेश्चन आते हैं, डन बात है। तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है डुअल नेचर में फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का एस्पेक्ट, जहां पे बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। एटॉमिक मॉडल से भी क्वेश्चन आते हैं, जहां पे बोहर एटॉमिक मॉडल में रेडियस का, उसके बाद फिर स्पेक्ट्रल लाइन से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। तो हम सारी की सारी चीजों को देखेंगे, सारे कॉन्सेप्ट कवर करेंगे, पूरी एनसीईआरटी का सारांश निकाल के दे देंगे। और इस सेशन को देखने के बाद एक बात तो श्योर है कि आपको कोई भी ट्रबल नहीं आएगा, आपको modern physics में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। जिन जिन को रिवीजन करना है उनका रिवीजन भी हो जाएगा, जिन जिन को कोई डाउट्स रहते हैं उनके डाउट्स भी क्लैरिफाई हो जाएंगे। आपको फिर इसके बाद जस्ट जाके अपने नोट्स एक बार देख लेना और बस कुछ क्वेश्चंस कर लेना, आप एकदम एग्जाम रेडी हो जाओगे, ठीक है। यही हमारा मोटो भी है यार, यही हमारा मोटो भी है। इस पूरी सीरीज को रन करने का मोटो बस एक है, ताकि आपके मार्क्स एनहांस हो पाए, ठीक है। आपका एक फाइनल One Shot रिवीजन हो पाए, आपको कहीं और इधर उधर ना जाना पड़े। और हमने अपने कहे अनुसार पूरी सीरीज एनसीईआरटी सारांश, you can see, एक एक चैप्टर को कम समय में सारी चीजें कवर की हैं, ठीक है। सो जो लोग फॉलो कर रहे हैं उन्हें तो बहुत अच्छा लग रहा होगा, I am damn sure about that. और जो लोग नहीं जानते हैं प्लीज शेयर करो, प्लीज लाइक करो, because then only YouTube बाबा को पता चलेगा कि हाँ यार कुछ अच्छा है, एंड वो और लोगों को ये सजेशन में देगा, ठीक है। चलो इसी के साथ स्टार्ट करते हैं हमारा डुअल नेचर का पहला टॉपिक, जो कि modern physics पार्ट वन में कंप्लीट कराऊंगा। इसके बाद पार्ट टू में क्या आएगा, पार्ट टू में न्यूक्लियर आएगा मोस्टली, ठीक है, न्यूक्लियर और एक्सरे का कॉन्सेप्ट रहेगा। चलो सो डुअल नेचर की अगर मैं बात करूं, डुअल नेचर बेसिकली किससे रिलेटेड है, ये बताता है कि यार पूरा का पूरा चैप्टर इस पे रिलेटेड है कि लाइट के दो नेचर होते हैं, पार्टिकल नेचर भी होता है और कौन सा नेचर होता है और वेव नेचर भी होता है। अभी तक आपने जितने भी फिनोमेना देखे हैं, जितने भी फिनोमेना देखे हैं वो किससे रिलेटेड है, वो वेव नेचर से रिलेटेड, ठीक है। जैसे कि वाईडीएससी का एक्सपेरिमेंट ले लो, डिफ्रैक्शन का कॉन्सेप्ट ले लो, फिर रिफ्लेक्शन रिफ्रैक्शन, ये भी आपका वेव से कंप्लीट अकम्प्लिश हो सकता है। तो जितने भी आपने चीजें देखी हैं ये सब क्या दिखाती है, वेव नेचर। अब यहां पे एक बहुत बेहतरीन सा एक्सपेरिमेंट हुआ था जिसे बोलते फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, जिसके लिए आइंस्टाइन को नोबेल पुरस्कार भी मिला था। सोचो, नोबेल प्राइज आइंस्टाइन को GTR, general theory of relativity के लिए नहीं मिला, इस पर्टिकुलर एक्सपेरिमेंट के लिए मिला, जिसके बाद एक श्योर शॉट बात हो गई कि यस यस एब्सोल्युटली लाइट में दो नेचर एग्जिस्ट करते हैं, वेव नेचर भी और पार्टिकल नेचर भी। और आगे जाके सेशन में हम ये भी समझेंगे कि लाइट के साथ साथ मैटर वेव्स में, मैटर में भी वेव्स का नेचर एक होता है। मतलब अगर एक ऑब्जेक्ट है, कोई भी मैटर पार्टिकल है, मैं हूं तुम हो, हम मूव कर रहे हैं, हमारे पास एक वेलोसिटी है, तो डी ब्रॉली हाइपोथेसिस के अकॉर्डिंग हमसे रिलेटेड भी एक वेव होगी, जो कि हम आने वाली स्लाइड्स में कवर करेंगे, ठीक है। ओके, तो क्या था फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, इसके बारे में जरा जान लेते हैं, अच्छे डिटेल में बात कर लेते हैं जिससे आइडिया भी लग जाएगा। तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का बस मेन मुद्दा यह था कि क्या हो रहा था, लाइट को, लाइट को, ईएम वेव्स को जब भी हम किसी मेटल सरफेस पे इंपार्ट कर रहे थे, प्रोजेक्ट कर रहे थे, तो वहाँ से इलेक्ट्रॉन्स निकल के आ रहे थे। समझ रहे हो आप, इलेक्ट्रॉन्स निकल के आ रहे थे। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे तीन केसेस हैं। पहले केस में मैंने एक पर्टिकुलर लाइट रिलीज की है, ठीक है, और जिसकी वेवलेंथ 700 नैनोमीटर है। यहाँ पे आप देख सकते हो जिसकी वेवलेंथ कितनी है, 700 नैनोमीटर है। ओके, वेवलेंथ 700 नैनोमीटर है, और उसके बाद फिर दूसरी वेवलेंथ की जिसकी 680 नैनोमीटर, फिर 400 नैनोमीटर। तो ऐसे मैं रिड्यूस्ड वेवलेंथ की लाइट रेज इस पर्टिकुलर मेटालिक शीट पे प्रोजेक्ट करने लगा। ऑब्जर्व मैंने क्या किया कि यहाँ पे कुछ इलेक्ट्रॉन्स नहीं निकले, यहाँ पे थोड़े बहुत निकले, और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स निकल के ऊपर के डायरेक्शन में जाने लगे। जैसे कि आप देख सकते हो ये डॉट्स जो हैं ये सब क्या है, ये इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा निकल रहे हैं, यहाँ पे थोड़े बहुत ही निकल रहे हैं, और यहाँ पे बहुत ज्यादा अकोमुलेटेड दिखा रहे हैं। सो ये बस ये सिनेरियो बता रहा है कि मेरे लाइट के इंपार्ट करने पे कुछ एक ऐसी चीज हो रही है जिससे इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं। यस, ऑब्वियसली आपके लाइट जैसे ही आप किसी पर्टिकुलर शीट पे, मेटालिक शीट पे या किसी भी पर्टिकुलर एटॉमिक लेवल पे चलते हैं, तो आप जैसे ही लाइट के थ्रू इंटेंसिटी दे रहे हो, मतलब किसी भी इंटेंसिटी की लाइट दे रहे हो, तो लाइट वेव्स क्या है, लाइट वेव्स के पास एनर्जी है, है कि नहीं? एनर्जी कितनी है, एच सी अपॉन लैम्डा या एच न्यू। ये एनर्जी जो इलेक्ट्रॉन्स अपनी शेल्स में है वो अब्सॉर्ब कर रहे हैं और फिर वहाँ से बाहर की तरफ निकल रहे हैं। समझ रहे हो बात को? सो यही है, when electromagnetic radiations of suitable wavelength are incident on a metallic sheet, on a metallic surface, then electrons are emitted. This phenomena, this phenomena is called photoelectric effect. The electrons so emitted. Photoelectric effect क्यों? क्योंकि फोटॉन्स के थ्रू, फोटॉन्स के थ्रू इलेक्ट्रॉन का एमिशन हो रहा है, ठीक है। The electrons so emitted are known as photoelectrons and the current so obtained is known as photoelectric current. ठीक है, करंट कैसे बनेगा? सर्किट में बनेगा। अभी दिखाते हैं सर्किट में कैसे बनेगा। तो देखो होता क्या है कि सपोज एक लाइट आप एफ फ्रीक्वेंसी की इंपार्ट कर रहे हो एक मेटालिक शीट पे, ठीक है, ओके, सो इसके पास एनर्जी कितनी हो जाएगी? Energy will be equal to H F. Energy कितनी हो जाएगी? एच एफ के बराबर या एच न्यू, जो भी आप एफ को डिनोट करना चाहते हो। अब होता क्या है कि मैंने एक एनर्जी दी एच न्यू, अब इलेक्ट्रॉन जो है, इलेक्ट्रॉन को एक पर्टिकुलर एनर्जी तो इसलिए चाहिए ताकि वो अपनी एटॉमिक शेल से निकल के बाहर आ पाए। एक पर्टिकुलर एनर्जी तो इसलिए चाहिए ताकि वो अपनी एटॉमिक शेल से निकल के बाहर फ्रीली मूव कर सके। और ये जो एक एनर्जी रिक्वायर्ड होती है उसको हम बोलते हैं वर्क फंक्शन। क्या बोलते हैं हम उसको? वर्क फंक्शन। समझ रहे हो बात को? तो मतलब इतनी एनर्जी आप दे रहे थे उसमें से इतनी तो कहाँ चली जाएगी भाई, उसको एटॉमिक शेल से निकालने में। इसके बाद ये सपोज तुमने 10 जूल दी और ये 5 जूल थी, तो उसके बाद जो एनर्जी रहेगी वो कहाँ चली जाएगी? वो उस इलेक्ट्रॉन के पास आ जाएगी और इलेक्ट्रॉन किसी पर्टिकुलर वेलोसिटी के साथ जाएगा। मतलब जो बची हुई एनर्जी का गैप आ रहा है वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? वो काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा। किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा। समझ में आया? ठीक है सर, बिल्कुल। सो यहाँ पे फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन बस ये बोलती है कि एच न्यू, एच न्यू है एच एफ जो भी बोल रहे हो, Will be equal to the work function phi plus kinetic energy K. So kinetic energy K की वैल्यू कितनी आ गई? That is going to be H nu minus phi, minus phi, ठीक है, माइनस फाइव। यहाँ पे दो और कॉन्सेप्ट आते हैं, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ और थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी का, ठीक है। थ्रेशोल्ड वेवलेंथ और थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी क्या होता है उसके बारे में भी जान लेते हैं। तो थ्रेशोल्ड, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी क्या होती है? वो फ्रीक्वेंसी, वो फ्रीक्वेंसी की इंसिडेंट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जिससे मेरा इलेक्ट्रॉन बस निकल जाए, बस उस मेटल से निकल जाए, उसके पास कोई भी एनर्जी ना हो। मतलब जितनी भी तुम ये एनर्जी दे रहे हो ये बस वर्क फंक्शन के बराबर होनी चाहिए, मुझे काइनेटिक एनर्जी नहीं दे रही। मतलब ये जीरो होना है तो ये किसके बराबर हो जाना चाहिए? Work function. So H, H nu, इसको थ्रेशोल्ड को न्यू टी बोल देता हूं, should be equal to work function. So nu T, threshold frequency कितनी आ रही है? फाइव अपॉन एच। ये हो जाती है मेरी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। कई कई बार थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी की वैल्यू दे देते हैं और फिर आपसे केस पूछते हैं तो वर्क फंक्शन बता सकते हो क्या? यस, एच को मल्टीप्लाई करना है, बस सिंपल। ऐसे ही थ्रेशोल्ड वेवलेंथ भी होता है, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ भी होता है। क्या होता है sir threshold wavelength? Threshold wavelength में ये होता है, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ में ये होता है कि वो मैक्सिमम वेवलेंथ, वो मैक्सिमम वेवलेंथ, ये क्या थी? ये वो मिनिमम, मिनिमम फ्रीक्वेंसी थी। वो मैक्सिमम वेवलेंथ जो आप इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को दोगे ताकि मेटालिक शीट से इलेक्ट्रॉन बस बाहर निकले, उसके पास कोई भी काइनेटिक एनर्जी ना हो। और वो कैसे पता करते हैं? वो simple H C upon lambda T is equal to work function. मतलब के की वैल्यू को जीरो, एच न्यू की जगह क्या रख दिया मैंने? H C upon lambda. So lambda की वैल्यू कितनी आ गई? लैम्डा टी की वैल्यू देखो, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ आ गई। Threshold wavelength is turning out to be how much? ये आ जाएगी H C upon work function phi. ये क्या आ गया मेरा? ये आ गया सर मेरा थ्रेशोल्ड वेवलेंथ। आई थिंक ये दोनों ही चीजें क्लियर है, डायरेक्ट चीजें पूछी जाती हैं, इनको दे दिया जाता है और आपसे वर्क फंक्शन एक्सपेक्ट किया जाता है, आपको पता होना चाहिए। So you should be aware of both these formulas, they are important, ठीक है। ओके सर, बढ़िया। फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन तो समझ में आ गई, तो यही बोला था आइंस्टाइन ने? जी हाँ, यही बोला था। यही है आइंस्टाइन की photo electric equation. According to Einstein, photon energy H F falling on a metal is utilized for two purposes. What are the two purposes? One will go in work function, one will go in work function, another one will go in providing kinetic energy to the electron. ठीक है, एक तो वर्क फंक्शन के सेटिस्फाई करने में, दूसरी काइनेटिक एनर्जी निकालने में। ओके सर, बढ़िया यार, समझ आ गया एकदम बढ़िया। अब बताओ फोटो इलेक्ट्रिक करंट कैसे जनरेट होता है? फोटो इलेक्ट्रिक करंट देखो ऐसे जनरेट होता है, यहाँ पे रेडिएशन आया, इलेक्ट्रॉन निकले, इलेक्ट्रॉन निकले भाई, बिल्कुल इलेक्ट्रॉन निकले, इलेक्ट्रॉन के पास एनर्जी। अब देखो <clears throat> यहाँ होता क्या है, इलेक्ट्रॉन के पास जो एनर्जी होती है, इलेक्ट्रॉन के पास जो एनर्जी होती है, सारे इलेक्ट्रॉन्स के पास एनर्जी काइनेटिक एनर्जी मैक्स के बराबर नहीं होती। सबके पास, ऑल इलेक्ट्रॉन्स, सारे इलेक्ट्रॉन्स के पास एनर्जी, वो के मैक्स जो था ना, के मैक्स कितना था, H nu minus F phi.
सारे इलेक्ट्रॉन्स के पास ये एनर्जी नहीं होती, कुछ के पास जीरो एनर्जी होती है, कुछ के पास इतनी एनर्जी होती है। तो इलेक्ट्रॉन्स के पास जो एनर्जी होती है वो वेरी करती है जीरो से लेके के मैक्स तक। कैसे वेरी करती है? जीरो से लेके के मैक्स तक, ठीक है। अब, अब, अब देखो क्या होता है, यहाँ पे सारे इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं। यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं। अब ये सारे के सारे जो इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं, ये सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स जो निकल रहे हैं वो इस कलेक्टर प्लेट की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है, इस कलेक्टर प्लेट की तरफ बढ़ेंगे। और यहाँ पे जो पोटेंशियल रखा जाता है, जो बैटरी है, ये हम वेरी करते हैं। ये क्या करते हैं, हम वेरी करते हैं। हम वेरी करके एनालाइज करते हैं फोटो इलेक्ट्रिक करंट कैसा रहता है। और अभी आपको ग्राफ भी बता दूँगा कि इसके वेरी करने की वजह से यहाँ पे सर्किट में जो फोटो करंट चलेगा वो वेरी करता है, ठीक है। तो एक सिनेरियो में रख देते हैं यहाँ पे जीरो, कुछ है ही नहीं, कुछ है ही नहीं तो थोड़ा बहुत करंट बिल्कुल आता है भाई, इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ जाएँगे, इस कलेक्टर प्लेट पे इकट्ठा होंगे, फिर इधर मूव करेंगे, तो एक फोटो करंट ऐसा जनरेट हो जाता है, ठीक है, बिल्कुल होता है सर, बिल्कुल मान ली बात। उसके बाद इसको मान लेते पॉजिटिव रख दिया, इसको पॉजिटिव रख दिया, इसको नेगेटिव रख दिया, तो जैसे जैसे इसका पॉजिटिव टर्मिनल बढ़ाता जाऊँगा एक इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरीके से एस्टैब्लिश हो जाएगी, तो इलेक्ट्रॉन जो निकल रहे हैं और तेजी से बढ़ेंगे, और तेजी से इधर बढ़ेंगे, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड इधर एस्टैब्लिश कर दी, ये वाला एंड पॉजिटिव कर दिया, ये वाला एंड नेगेटिव कर दिया। देख लो, समझो इस बात को। तो क्या किया मैंने, ये जो मेरी आ, आ, ये एमिटर प्लेट थी और एक कलेक्टर प्लेट थी, तो इसको मैंने पॉजिटिव कर दिया, इसको नेगेटिव कर दिया, इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसी, तो इलेक्ट्रॉन और तेजी से जाएगा भाई, और तेजी से जाएगा तो क्या हो जाएगा, करंट और तेज स्टैब्लिश होगा, करंट और तेजी से बढ़ने लग जाएगा, करंट बढ़ेगा बढ़ेगा, जितना तो पॉजिटिव करते जाओगे उतना करंट बढ़ेगा, लेकिन एक लिमिट तक। कब तक? एक लिमिट तक, एक ही बस लिमिट तक। क्यों क्यों क्यों? क्योंकि भैया आप एक इंटेंसिटी की रेडिएशन दे रहे हो, मतलब आपने नंबर ऑफ फोटॉन्स तो फिक्स कर दिए, किए कि नहीं किए? आपने नंबर ऑफ फोटॉन्स को फिक्स कर दिया। अब जितने नंबर ऑफ फोटॉन, हर एक फोटॉन एक ही इलेक्ट्रॉन से रिएक्ट कर रहा है, एक ही इलेक्ट्रॉन से हिसाब ले रहा है, तो जितनी ज्यादा इंटेंसिटी उतने ज्यादा इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब यहाँ पे तुम तो पॉजिटिव बढ़ाए जा रहे हो, बढ़ाए जा रहे हो, बढ़ाए जा रहे हो, तो जितना ज्यादा बढ़ाओगे उतना ज्यादा इलेक्ट्रॉन इधर बढ़ने लगेगा, बढ़ने लगेगा, लेकिन उतना प्रोडक्शन भी तो होना चाहिए ना इलेक्ट्रॉन का। तो इसके पॉजिटिव लगाने से फोटो करंट बढ़ता तो है, बढ़ता तो है, लेकिन एक लिमिट तक। कौन सी लिमिट तक? सैचुरेशन करंट तक। कहां तक? सैचुरेशन करंट तक बढ़ता है और फिर उसके बाद करंट नहीं बढ़ पाता। ओके, समझ आ गया। मतलब यहाँ पे एक पॉइंट ऐसा आता है सैचुरेशन करंट का, वो करंट वो होता है जो कि मैक्सिमम, अ, करंट चलता है उस किसमें, आपके सर्किट में। So saturation current, saturation current क्या होता है? सैचुरेशन करंट होता है maximum, maximum photo current, running in the circuit, maximum photo current running in the circuit, ठीक है। ये ऑब्वियसली अगर ये इंटेंसिटी बढ़ा दोगे ज्यादा इलेक्ट्रॉन आएँगे, ज्यादा इलेक्ट्रॉन आएँगे तो फोटो करंट भी ज्यादा बढ़ेगा। ओके बढ़िया, समझ आ गया। एक पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ पे ऐसा भी क्रिएट किया जाता है, एक पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ पे अब, अब क्या किया, पॉजिटिव तक तो ले गए, समझ गए, अब वापस करते हैं, अब नेगेटिव पे आते हैं, यहाँ पे नेगेटिव बना दो, यहाँ पॉजिटिव बना दो। अब पॉजिटिव, इसको नेगेटिव करने से और इसको पॉजिटिव करने से क्या होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसी स्टैब्लिश हो जाती है। इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसी स्टैब्लिश हो जाती है तो इलेक्ट्रॉन पे पीछे के डायरेक्शन में फोर्स लगता है, यहां फोर्स लगने लगता है। इलेक्ट्रॉन पे पीछे के डायरेक्शन में फोर्स लगता है तो उससे क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन जो निकल रहा था एक काइनेटिक एनर्जी के साथ, उस पर पीछे लग रहा है फोर्स, तो वो रुकेगा, वो रुकेगा। कुछ इलेक्ट्रॉन यहां से निकले और यहीं आके ढेर हो गए, कुछ थोड़ा और आगे यहां के ढेर हो गए, कुछ यहां यहां के ढेर हो गए, कुछ एक आध इलेक्ट्रॉन यहां तक पहुंच जाते हैं, ठीक है। सो फोटो करंट हम फिर उस समय क्या नोटिस करते हैं कि भाई कम होता जा रहा है। फोटो करंट क्या होता जा रहा है, कम होता जा रहा है, फोटो करंट की वैल्यू कम होती जा रही है। और एक ऐसा पोटेंशियल डिफरेंस एस्टैब्लिश होता है यहाँ पे, मतलब ये इतना नेगेटिव और ये इतना पॉजिटिव हो जाता है कि वो इलेक्ट्रॉन, वो इलेक्ट्रॉन जिसके पास मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी थी, वो वाला इलेक्ट्रॉन भी यहां से निकलेगा बड़े चौड़ में, लेकिन अल्टीमेटली इसके पास आते आते और एकदम जस्ट आते ही ढेर हो जाता है, जस्ट आते ही ढेर हो जाता है। उस पोटेंशियल को क्या बोलते हैं हम, स्टॉपिंग पोटेंशियल। क्या बोलते हैं हम, स्टॉपिंग पोटेंशियल। क्लियर है? स्टॉपिंग पोटेंशियल, स्टॉपिंग पोटेंशियल यानी वीएस। और वीएस किसके बराबर होगा सर? तो यहां पे कितनी एनर्जी थी, काइनेटिक एनर्जी, वो पूरी की पूरी पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाए। मतलब चार्ज था EVS should be equal to the value of K max. अब के मैक्स कितना था सर? के मैक्स तो था मेरा H nu minus phi. Yes, तो स्टॉपिंग पोटेंशियल की वैल्यू आ गई क्या? हाँ जी सर, स्टॉपिंग पोटेंशियल आ रहा है सर मेरा H nu, H nu minus phi, H nu minus phi, H nu minus phi divided by E, divided by E. Clear है? यस क्लियर है। समझ आ गया? बिल्कुल समझ आ गया। तो सैचुरेशन करंट भी बता दिया, स्टॉपिंग पोटेंशियल भी बता दिया, सारे के सारे कॉन्सेप्ट तो बता दिए सर। अब क्या बचा है? तो इससे क्वेश्चन आता है, इससे क्वेश्चन डायरेक्ट नहीं आता क्योंकि इस पे कोई फॉर्मूला नहीं है, लेकिन इससे तो भयंकर क्वेश्चन आते हैं, समझो इस चीज को। और दूसरे टाइप के क्वेश्चन किससे आते हैं? ग्राफ से। तो ग्राफ अब देखते हैं, आ जाओ। ये बताता है आपका फोटो करंट कितना चलेगा इंटेंसिटी ऑफ लाइट के साथ। क्या फोटो करंट कितना चलेगा इंटेंसिटी ऑफ लाइट के साथ? इस चीज को ऐसा समझो कि आपने ये टारगेट मेटल रखा है, कलेक्टर प्लेट रखी है और यहाँ पे कोई भी पोटेंशियल नहीं, छोटा बहुत है, तो इलेक्ट्रॉन यहां से निकल रहा है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, यहां जाके जमा हो रहा है, करंट ऐसा चल रहा है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन ऐसे जाएगा तो करंट उल्टा जाता है, ठीक है।
अब <clears throat> भाई चार इलेक्ट्रॉन निकल रहे थे, दो वेव आ रही थी, तो दो की चार कर दी तो इलेक्ट्रॉन भी डबल हो जाएंगे। जैसे जैसे डबल करते जाओगे नंबर ऑफ फोटॉन्स का स्ट्राइक, वैसे वैसे इलेक्ट्रॉन जो निकल रहे हैं वो भी डबल होते जाएंगे। भाई ज्यादा चार्ज होगा तो ज्यादा करंट भी तो होगा, इसका मतलब इंटेंसिटी के साथ फोटो करंट का एक डायरेक्ट रिलेशनशिप होता है, इस तरीके से बढ़ता है स्ट्रेट लाइन कर। जितने ज्यादा इंटेंसिटी उतने ज्यादा नंबर ऑफ फोटॉन, जितने ज्यादा नंबर ऑफ फोटॉन्स उतने इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, तो फोटो करंट को तो बढ़ना ही पड़ेगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कर्व है, किसका, इंटेंसिटी और करंट का ग्राफ है, याद रखना फोटो करंट का, ठीक है। नेक्स्ट ग्राफ आता है आपका फोटो करंट और पोटेंशियल डिफरेंस, जो कि यहां पे आप अप्लाई करते हो, ये जो पोटेंशियल डिफरेंस यहां पे अप्लाई करते हो उसका, ठीक, ओके। इसमें मैं दोनों चीजें बता चुका हूं। पॉजिटिव में क्या होता है, पॉजिटिव जब करंट रहता है, देखो जब पोटेंशियल की वैल्यू जीरो है, पोटेंशियल की वैल्यू जीरो, तब भी देखो करंट एक चल रहा है, चल रहा है कि नहीं चल रहा? हाँ जी सर बिल्कुल चल रहा है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन तो निकल रहा है तो करंट तो चलेगा। ओके, यहां करंट चल रहा है, यहां करंट चल रहा है, जैसे जैसे मैं पॉजिटिव करता गया तो करंट बढ़ेगा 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 बढ़ेगा, लेकिन एक पॉइंट तक, एक पॉइंट तक। क्यों एक पॉइंट तक? एक पॉइंट तक इसलिए क्योंकि इंटेंसिटी ऑफ लाइट इतनी ही है जितने इलेक्ट्रॉन निकल पा रहे हो, फिक्स कर दिए, तो उसके बाद क्या आ जाता है, सैचुरेशन करंट, ठीक है। सर नेगेटिव पे ले जाओ, नेगेटिव ले जाने पे फोटो करंट घटेगा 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 एक पॉइंट तक। कौन सा पॉइंट कहलाता है ये? इसको बोलते हैं स्टॉपिंग पोटेंशियल। स्टॉपिंग पोटेंशियल पे क्या हो गया, जो भी इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी वाला था उसको ही तक रोक लिया, तो उससे छोटी एनर्जी वाले तो रोक ही जाएंगे। सो ये स्टॉपिंग पोटेंशियल है, इसका एक्सप्रेशन यहां दिया हुआ है। समझ में आ गया? बिल्कुल समझ में आ गया सर, ठीक है सर, दोनों ग्राफ आ गए, बहुत इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट ग्राफ पे चलते हैं। नेक्स्ट ग्राफ आता है कि आपका स्टॉपिंग पोटेंशियल वेरी कर रहे हो, स्टॉपिंग पोटेंशियल वेरी कर रहे हो, किसके साथ वेरी कर रहे हो भाई? स्टॉपिंग पोटेंशियल हम वेरी कर रहे हैं इनिशियल इंसिडेंट वेव की फ्रीक्वेंसी के साथ। क्या फ्रीक्वेंसी के साथ? यहां जो आपको R one, R two, R three दिख रहे हैं, ये बेसिकली क्या है, न्यू थ्री, न्यू टू और न्यू वन है। ये क्या है, फ्रीक्वेंसी। क्या है, frequency, effect of frequency on light of photo current. So देखो होता क्या है, फ्रीक्वेंसी बढ़ाने से क्या सैचुरेशन करंट बढ़ेगा? नहीं, ये तो तभी बढ़ेगा जब ज्यादा फोटोन स्ट्राइक करेंगे, मतलब इंटेंसिटी बढ़ाने पे होगा। तो इंटेंसिटी बढ़ाने पे सैचुरेशन करंट बढ़ेगा? बिल्कुल बढ़ेगा, बिल्कुल बढ़ेगा। इंटेंसिटी बढ़ाने पे सैचुरेशन करंट बढ़ जाएगा। लेकिन अगर मैं इंटेंसिटी ना बढ़ा के फ्रीक्वेंसी बढ़ा रहा हूं तो क्या होगा? फ्रीक्वेंसी बढ़ा दोगे अगर तुम तो होगा क्या कि तुमने H nu minus phi equals to E V S आया था, तुम इसको बढ़ा रहे हो, इसको बढ़ा रहे हो तो भाई इसको भी बढ़ना पड़ेगा। ये इसको बढ़ा दिया तुमने, दस था, ये दो था, दस में से दो आठ गया, तो इसकी वैल्यू आ रही थी एट बाई ई। अब इसको तुमने बीस कर दिया तो बीस में से दो गया अट्ठारह बटे ई, तो ये तो बढ़ेगा ही ना। तो देखो ग्राफ थोड़ा ऐसे बाहर की तरफ आने लगा, स्टॉपिंग पोटेंशियल की वैल्यू बढ़ जाती है। क्लियर? ठीक है सर, समझ आ गया। स्टॉपिंग पोटेंशियल का वेरिएशन विथ फ्रीक्वेंसी न्यू किस हिसाब से होता है? ऐसा होता है, ऐसा। स्टॉपिंग पोटेंशियल वी जो है वो बढ़ता जाता है। यही तो देखो ना स्टॉपिंग पोटेंशियल, ये वीएस और न्यू, इसके बीच में एक स्ट्रेट लाइन ही तो आएगी, y is equal to M X plus C वाला ही तो कर्व आ रहा है। ये देखो इस हिसाब से आ रहा है, समझ में आया किस हिसाब से आ रहा है? इस हिसाब से आ रहा है। ओके ओके, बढ़िया बढ़िया। ये पॉइंट क्या है सर? ये पॉइंट ये है जहां पे हमें स्टॉपिंग पोटेंशियल तो चाहिए ही नहीं, एक्स के अलोंग वैल्यू तो जीरो आ रही है, लेकिन सॉरी वाई के अलोंग वैल्यू तो यहाँ पे जीरो आ रही है, लेकिन एक्स के अलोंग तो है। तो यहाँ जो वैल्यू दी हुई है ये वो फ्रीक्वेंसी की वैल्यू है जिसपे इलेक्ट्रॉन बस वर्क फंक्शन का एनर्जी अब्सॉर्ब करके मात्र मेटल के बाहर निकल आता है और उसके पास कोई भी एनर्जी नहीं होती है। ठीक है, सो ये जो आपको दो पॉइंट्स दिख रहे हैं, ये जो आपको दो पॉइंट्स दिख रहे हैं वो बेसिकली क्या बता रहे हैं? वो ये बता रहे हैं कि ये आपकी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है दो मेटल की। किसकी? दो मेटल की, मेटल बी और मेटल ए की ये थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है। इस फ्रीक्वेंसी पे बस इलेक्ट्रॉन मेटल के बाहर आ रहा है और इसके पास कोई भी एनर्जी नहीं है। ओके बढ़िया सर, क्या बात है, सारे ग्राफ बता दिया यार आपने तो। यस, और हो गया मेरा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट खत्म। देखो कितनी जल्दी कर दिया हमने, कितना बढ़िया रिवीजन किया, पूरा फोटो इलेक्ट्रिक खत्म, ऐसे चुटकियों में रख दिया पूरा टेबल पे। अच्छा चलो सर ये क्वेश्चन भी देख लेते हैं। क्वेश्चन ये बोलता है दो variation, figure shows the variation of stopping potential V naught with frequency F of the incident radiation for two photosensitive metals P and Q. P और पी क्यू के लिए ये दिए हुए हैं। अच्छा, एक्सप्लेन विच मेटल है स्मॉलर थ्रेशोल्ड वेवलेंथ। अरे देख भाई, यहाँ पे एफ है, यहाँ एफ है, तो एफ से मैं क्या समझूंगा, एफ से मैं क्या समझूंगा, इस पॉइंट पे ये इनकी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है। क्या है? थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है। इसकी कितनी आ रही है? पी की थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी जो आ रही है, पी की थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी जो आ रही है वो आ रही है 0.1 into ten raise to the power 15। देखो यहाँ दिया हुआ है ना सब में टेन रेज टू फिफ्टीन। और क्यू की कितनी आ रही है? क्यू की आ रही है मेरी 1 into ten raise to the power 15, 10 times है। जो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी क्यू की है वो उसके 10 टाइम्स है। ठीक है, तो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी क्यू की ज्यादा है, पी की कम है, तो वेवलेंथ किसकी ज्यादा होगी भाई? फ्रीक्वेंसी जो होती है वो वेवलेंथ के इन्वर्सली रिलेटेड होती है। तो since Q is greater than P, so therefore lambda जो होगा वो Q का छोटा होगा एज कंपेयर टू लैम्डा किसका, P का। सो ये कौन सा वेवलेंथ है? थ्रेशोल्ड वेवलेंथ है। तो किसका स्मॉलर होगा? स्मॉलर थ्रेशोल्ड किसका हो जाएगा? Q का। ठीक है, okay. Explain giving reason which metal emits photoelectrons having smaller kinetic energy for the same wavelength of radiation used. Okay, same wavelength की दिया है तो बताओ किसके पास सबसे कम एनर्जी रहेगी भाई? सेम वेवलेंथ दिया है मतलब तुम मान लो एच न्यू सेम है, एच न्यू सेम है, तो H nu minus phi is equal to kinetic energy होती है। ठीक है, ये चीज तो कांस्टेंट कर दी।
अब जिसका ये ज्यादा होगा उसका ये कम हो जाएगा, और जिसका ये कम होगा उसका ये ज्यादा हो जाएगा। समझ रहे हो कि नहीं? क्योंकि इसमें से इसको घटा रहे हो। तो बताओ वर्क फंक्शन किसका ज्यादा था? वर्क फंक्शन उसका ज्यादा था या तो जिसका वेवलेंथ, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ कम था, या फिर जिसकी फ्रीक्वेंसी, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी ज्यादा थी। तो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी किसकी ज्यादा थी सर? थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी तो क्यू की ज्यादा थी। क्यू की ज्यादा थी तो वर्क फंक्शन, वर्क फंक्शन क्यू का ज्यादा होगा किससे? किससे? पी से। तो इसका मतलब काइनेटिक एनर्जी किसकी ज्यादा होगी? काइनेटिक एनर्जी ज्यादा होगी आपकी पी की as compare to Q. So ज्यादा तेजी से कौन निकलेगा? Explain giving reason which metal emits photo electrons having smaller kinetic energy. <clears throat> Smaller kinetic energy के साथ कौन निकलेगा भैया? क्यू निकलेगा। ये निकलेगा स्मॉलर, स्मॉलर काइनेटिक एनर्जी के साथ। ठीक है सर, ठीक है, समझ गए, समझ गए, बढ़िया। अब threshold frequency of a metal is F naught. Threshold frequency F naught है when light of frequency 2 F naught is incident on the metal plate, the maximum velocity of electrons emitted is F one. ठीक है, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी इतनी दी हुई है, जब लाइट कितनी की गिर रही है? एच टू एफ नॉट की। ठीक है, so H into two F naught, ये क्या हो गया? इंसिडेंट एनर्जी। इसमें से कितनी जाएगी? एच एफ नॉट चली जाएगी, और ये बची हुई किसको मिलेगी? बची हुई मिल जाएगी काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में, मतलब हाफ ऑफ एम इंटू ये एफ वन दे दिया तो एफ वन स्क्वायर, ये आ गया मेरा एफ वन स्क्वायर। समझ गए? समझ गए, बिल्कुल समझ गए सर। कितनी वैल्यू आ रही है? ये वैल्यू सर आ जाएगी मेरी टू इधर ले जाना, ये H two F naught minus H F naught, तो एच एफ नॉट बचेगा, two H F naught upon M. So F one की वैल्यू आ जाएगी two H F naught upon M का अंडर रूट। ये एफ वन आ गया, ये एफ वन आ गया। एफ टू निकाल सकते हो क्या? यस। अब ये बोला when the frequency of incident radiation is increase to five F naught, intensity को पांच गुना कर दिया एफ नॉट के, so H into five F naught minus H into F naught कितना हो गया? Half of M into F two square. ठीक है, एफ टू स्क्वायर हो गया। यहां से एफ टू की वैल्यू कितनी आ रही है? यहां से एफ टू की वैल्यू आ जाएगी, ये आ जाएगा four times H F naught, तो एफ टू आ जाएगा मेरा फोर का अंडर रूट टू आ जाएगा और वापस two H F naught upon M आ गया। ठीक है, so F one upon F two कितना आ रहा है भाई? Find the ratio of F one is to F two. F one is to F two कितना आ रहा है? F one is to F two आ जाएगा sir, F one is to F two आ जाएगा sir how much? One is to two, one is to two. ठीक है, वन इज टू टू आ गया आंसर। कितना आ गया? वन इज टू टू आ गया। F one is to F two का रेशियो बता दिया, देख लो तुम लोगों के सामने है, कितना आसानी से कर दिया। इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, कोई टफ है क्या? बिल्कुल नहीं सर, इतना इजी सरल सवाल है, क्या दिक्कत है, क्या दिक्कत है। ठीक है, ओके बढ़िया।
आओ अब बात करते हैं particle nature of light, photon. तो अभी आपने जो देखा वो पार्टिकल नेचर ही तो देखा, देखा कि नहीं देखा भाई? पार्टिकल नेचर से ही तो हो रहा है काम, फोटोन ही तो जा रहा है इलेक्ट्रॉन के पास, एनर्जी दे रहा है अपनी उसको, और एनर्जी के साथ ही तो इलेक्ट्रॉन बाहर निकल के फोटो इलेक्ट्रॉन बढ़ रहा है। तो उसकी कुछ प्रॉपर्टीज हैं, उसको देखना जरूरी है, क्योंकि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के एक्सपेरिमेंट के बाद क्या निष्कर्ष निकला उसको समझना भी तो जरूरी है। तो आओ देखते हैं। In interaction of radiation with matter, radiation behaves as if it is made up of particle called photons. तो हो गया ना सिद्ध, पार्टिकल नेचर है, यस, और उसके पार्टिकल का नाम फोटोन है। हर एक फोटोन के पास एनर्जी होती है एच म्यू की, और मोमेंटम कितना होता है एच न्यू बाय सी। कितना होता है momentum? H nu by C, ठीक। एंड स्पीड तो भाई सी ही होती है। Photons are electrically neutral and not deflected by electric and magnetic field. बिल्कुल सही बात है, इलेक्ट्रिकल न्यूट्रल होते हैं और इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड से उनको कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। Okay, in a photon In a photon particle collision such as photon electron collision, the total energy and total momentum are conserved. देख लो, फोटोन इलेक्ट्रॉन से टकरा रहा है तो क्या हो रहा है भाई? मोमेंटम भी कंजर्व है, एनर्जी भी कंजर्व है, ठीक है, एकदम पार्टिकल की तरह बिहेव कर रहा है। However the number of photons may not be conserved in a collision, the photon may be absorbed और a new photon may be created. ये बिल्कुल सही बात है कि एनर्जी हो सकता है कुछ एनर्जी एब्जॉर्ब कर ली, कुछ एनर्जी आपने छोड़ दी तो वो फोटोन में बन जाएगी, और कुछ एनर्जी क्या पूरी की पूरी एनर्जी एब्जॉर्ब कर ली, तो नंबर ऑफ फोटॉन्स कंजर्व नहीं रहेंगे, लेकिन एनर्जी और मोमेंटम तो कंजर्व रहेगा। एनर्जी और मोमेंटम कंजर्व रहेगा, मोमेंटम इलेक्ट्रॉन पे ट्रांसफर हो जाएगा जो भी फोटोन का रहेगा, ठीक है, ओके। अब देखो, क्योंकि ये पार्टिकल की तरह है, क्योंकि ये पार्टिकल की तरह तो भाई कुछ फोर्स वोर्स भी लगाते होंगे, किसी पे अटैक मार रहा है वो पार्टिकल दे धमाधम धम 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 मार रहे हो, तो कुछ फोर्स वोर्स भी लगता होगा, बिल्कुल लगता है, बिल्कुल लगता है, उसे रेडिएशन प्रेशर बोलते हैं। जितनी भी सैटेलाइट्स लॉन्च होती हैं उनमें रेडिएशन प्रेशर के हिसाब से कंस्ट्रक्शन भी होता है, बिल्कुल होता है कंस्ट्रक्शन। और ये माना भी जाता है कि भाई रेडिएशन प्रेशर है, जब भी आप स्पेस में कहीं भी सैटेलाइट लॉन्च करते हो एक रेडिएशन प्रेशर होता है। हम पे सूरज की लाइटें गिर रही है, हम पे भी रेडिएशन प्रेशर लग रहा है, जेन्युइन बात है, लगता है, इंटेंसिटी कम रहती है बट लगता तो है ही, ठीक है, ओके। तो कितना होता है फोर्स, कितना होता है फोर्स, और मेन मुद्दे की बात है कितना होता है रेडिएशन प्रेशर, वो जानना जरूरी है। तो देखो तीन केसेस बनाएंगे। पहला केस तो होता है कि अब्जॉर्प्टिविटी, कोएफिशिएंट ऑफ अब्जॉर्प्शन वन है और कोएफिशिएंट ऑफ रिफ्लेक्शन जो है वो जीरो है। मतलब, मतलब क्या हो रहा है कि एक सरफेस है, उस पर लाइट रेज आ रही हैं और पूरी की पूरी अब्जॉर्ब हो जा रही है, पूरी की पूरी क्या हो गई, अब्जॉर्ब हो गई। इस सिनेरियो में जो फोर्स लगता है वो हो जाता है आई ए बाय सी, और प्रेशर जो लगता है रेडिएशन प्रेशर, ये क्या है, रेडिएशन प्रेशर, इंपॉर्टेंट है, फॉर्मूला याद रखो इसका, तो याद रखना खासकर से। रेडिएशन प्रेशर कितना होता है, आई बाई सी। आई यहाँ पे क्या है, इंटेंसिटी ऑफ लाइट। आई क्या है यहाँ पे, इंटेंसिटी ऑफ लाइट, जो इंटेंसिटी ऑफ लाइट वहां पे गिर रही है, ठीक है। अगर दूसरे सिनेरियो में रिफ्लेक्शन का कोएफिशिएंट वन है और अब्जॉर्प्शन जीरो है, इसका मतलब क्या हुआ कि भाई ये लाइट रे आई और ये पूरी की पूरी बाहर चली गई, पूरी की पूरी बाहर चली गई। ये प्योरली अब्जॉर्प्टिव सरफेस होता है, ये प्योरली अब्जॉर्प्टिव सरफेस होता है और ये प्योरली क्या होता है, ये प्योरली रिफ्लेक्टिव सरफेस होता है। क्लियर? ये प्योरली अब्जॉर्प्टिव और प्योरली रिफ्लेक्टिव, ठीक है, समझ गए सर, बिल्कुल बिल्कुल बढ़िया। अब इस सिनेरियो में क्या होता है, इस सिनेरियो में फोर्स हो जाता है और radiation pressure two I by C हो जाता है। अब कुछ कुछ केसेस होते हैं भाई पूरा ना मैं अब्जॉर्प्टिव हूँ ना पूरा रिफ्लेक्टिव हूँ, थोड़ा बहुत अब्जॉर्ब कर लेता हूँ, थोड़ा बहुत रिफ्लेक्ट कर लेता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। मतलब आर प्लस ए जो होता है मेरा वन के बराबर, यानी जो आर है वो भी मेरा आ, आपका जीरो से वन के बीच में और ए भी मेरा जीरो से वन के बीच में, ठीक है, ओके बढ़िया। तो ये जब सिनेरियो होता है तब बेसिकली क्या होता है कि जो फोर्स हो जाता है, फोर्स कितना होता है I A by C one plus R हो जाता है, और प्रेशर कितना होता है I by C one plus R होता है, I by C one plus R होता है। तो देख लो अगर आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी, आर की वैल्यू वन हो जाएगी तो ये कितना हो जाना चाहिए वन प्लस वन यानी कि two I A by C, और रेडिएशन प्रेशर हो जाना चाहिए टू आई बाई सी, ठीक है, समझ गए। तो ये कितना हो जाएगा वन प्लस आर का एक कोएफिशिएंट इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा जो कि दो और वन था पहले, ठीक है। आई थिंक इसमें कोई डाउट नहीं है, ये पार्शियली रिफ्लेक्टिव सरफेसेस के लिए होता है। किसके लिए? पार्शियली रिफ्लेक्टिव सरफेसेस के लिए, ठीक है सर, ओके, ये सिनेरियो भी समझ लिया। अब आओ जरा डी ब्रॉली वेवलेंथ इक्वेशन को समझते हैं। डी ब्रॉली हाइपोथेसिस क्या है? सो डी ब्रॉली हाइपोथेसिस ने यही बोला कि क्योंकि लाइट है, लाइट के पास दोनों नेचर है, मैं ही बोलता हूं मैटर वेव्स के पास भी है, मतलब इंसान, मैटर, कोई भी चीज अगर मूव कर रही है, मैं आगे बढ़ा, मेरे से रिलेटेड एक वेव है, और वो जो वेव होती है उसको बोलते हैं डी ब्रॉली वेवलेंथ, और वो कितनी होती है, वो होती है एच अपॉन मोमेंटम के बराबर। कितनी? एच अपॉन मोमेंटम के बराबर। ऑब्वियसली बात है, बड़े-बड़े ऑब्जेक्ट्स जैसे मैं हूं, मैं चल रहा हूं, मुझमें नहीं दिखेगा, ट्रेन बहुत तेज चल रही है उसमें भी नहीं दिखेगा, प्लेन बहुत तेज चल रही है भाई प्लेन में भी नहीं दिखेगा, प्लेन में भी नहीं दिखेगा, क्योंकि एच की value ten raise to the power minus thirty four है। सोच तो लो कितनी है, माइनस थर्टी फोर। ये दिखता है कहां? आपके, अ, सब एटॉमिक पार्टिकल्स में, यानी कि इलेक्ट्रॉन का जो मोशन होता है अराउंड द न्यूक्लियस, वो प्रॉपर वेव के फॉर्म में, उससे रिलेटेड एक वेव होती है, ठीक है, इसलिए इलेक्ट्रॉन क्लाउड फॉर्मेशन भी होता है, समझ रहे हो बात को। तो उससे रिलेटेड एक वेव होगी और इससे रिलेटेड एक्सपेरिमेंट भी हुआ है जो कि ये बताता है। क्लियर है? ओके सर। सो इलेक्ट्रॉन में दिखता है क्योंकि इलेक्ट्रॉन में जो मोमेंटम होता है, मास कितना हो जाता है भाई, मास होता है ten raise to minus thirty one के बराबर, ठीक है, माइनस थर्टी वन में चला जाता है, तो वहां पे ये चीजें विजिबल हैं, वहां पे चीजें विजिबल हैं। ओके ठीक है, बढ़िया। अब ये पी को थोड़ा एक फॉर फॉर्म में लिख दो तो भाई H upon under root of two M ही हो गया, ठीक है। यहां से एक चीज ये देखने मिलती है टू एम ई, क्योंकि जो भी मोमेंटम होता है कितना है, two into M into kinetic energy, यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी, तो यहाँ से H is inversely proportional to momentum भी आता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वेलोसिटी भी आता है, inversely proportional to root energy भी आता है। इसलिए बता रहा हूँ रिलेशन, क्योंकि आपसे दो वैल्यूज, दो ऑब्जेक्ट्स की एनर्जी पूछ लेते हैं और बोलते हैं बताओ लैम्डा कितना है दोनों का, तो रिलेशन याद रखना जरूरी है, ये रिलेशन याद रखना जरूरी है, ठीक है। The wave associated with moving particles called matter waves और de Broglie wave, ठीक है, this propagates in the form of wave packets with the group velocity. Okay sir, बढ़िया बढ़िया, ठीक है।
चलो तो इसी हिसाब से यार इलेक्ट्रॉन की बताओ सर, इलेक्ट्रॉन की क्या होगी, इलेक्ट्रॉन में क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन में जो एनर्जी हो जाएगी इलेक्ट्रॉन, ठीक है। हाइजेनबर्ग का अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल क्या है? हाइजेनबर्ग का अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल बड़ा सिंपल सा है। सिंपल ये बोलता है इलेक्ट्रॉन इतनी तेजी में चल रहा रहता है ना, इलेक्ट्रॉन इतनी तेजी में चल रहा रहता है अपनी शेल में कि एक ही समय पर, एक ही समय पर उसकी पोजीशन और उसका मोमेंटम डिफाइन करना इम्पॉसिबल हो जाता है, ठीक है। उसकी पोजीशन और उसका मोमेंटम पता करना इम्पॉसिबल हो जाता है। और हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल बस यही है कि delta x into delta p is greater than और equal to h cross h upon two pi, ठीक है। अब देखो डेल्टा एक्स क्या है, डेल्टा एक्स है, डेल्टा एक्स है variation in determining the position of x, और पी क्या है, variation in determining the position of p, momentum, ठीक है। अब देखो अगर तुमने वेरिएशन को जीरो कर दिया, तुमने डेल्टा एक्स को जीरो कर लिया, मैंने तुमने सटीक पकड़ लिया कि एक्स कहां पे, मतलब इलेक्ट्रॉन जो है मूव कर रहा है अराउंड द न्यूक्लियस, तुमने सटीक पता कर लिया कि भाई इलेक्ट्रॉन तो यही है, इलेक्ट्रॉन ये तो वेरिएशन आएगा, कुछ वेरिएशन आ सकता है, तुम इधर उधर भटक सकते हो कि इलेक्ट्रॉन इधर भी हो सकता है उधर भी हो सकता है, नहीं, तुमने तो सटीक पता कर लिया, तो ये क्या हो जाएगा, जीरो, वेरिएशन ही जीरो हो गया। मैंने इलेक्ट्रॉन को सटीक पोजीशन बता दी कि हाँ यहाँ पे है, तो डेल्टा एक्स जीरो हो गया। अब ये जीरो हो जाएगा, इधर जाएगा तो delta p is greater than anything upon zero, that means infinity. मतलब delta p variation in determining the momentum कितना हो जाएगा भाई, इन्फिनिटी से भी बड़ा, इतना बड़ा कि तुम सोच भी नहीं सकते। तो आपका, अ, मोमेंटम डिफाइन ही नहीं कर सकते उस पॉइंट पे। यही तो बात बोल रहा है कि जिस पॉइंट पे तुमने पोजीशन बता दी उस पॉइंट पे मोमेंटम नहीं बता सकते, या मोमेंटम बता दे तो, अ, पोजीशन नहीं बता सकते। यही है simple Heisenberg uncertainty principle. Simultaneously both position और मोमेंटम को डिफाइन नहीं किया जा सकता, एक को ही कर सकते हो, दूसरा अपने आप अनडिफाइंड हो जाएगा। ओके, बढ़िया सर, बढ़िया। अब आओ बात करते हैं एटॉमिक मॉडल्स। एटॉमिक मॉडल्स तो हो गया मेरा डुअल नेचर खत्म, यहीं पे फटाफट कर दिया मैंने, देखो कितना अच्छी तरीके से रिवीजन हो गया आपका। अब देखो एटॉमिक मॉडल पे चलते हैं। सो एटॉमिक मॉडल क्या बोलता है? एटॉमिक मॉडल में बेसिकली देखो यहाँ पे रिलेवेंस है, अ, बोहर मॉडल का और रदरफोर्ड मॉडल के दो चार कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स हमको पता होनी चाहिए, जैसे इंपैक्ट पैरामीटर क्या होता है, साथ ही साथ मिनिमम क्लोजेस्ट डिस्टेंस अप्रोच क्या होता है, जो कि बड़े सिंपल सिंपल से, उनको बस समझ लो, काम खत्म हो जाता है। तो ठीक है, सबसे पहले तो भाई अपने जे जे थॉम्सन साहब थे, जे जे थॉम्सन साहब ने, आ, एक मॉडल दिया था, ठीक है। जे थॉम्सन साहब ने क्या बोला था कि एटम जो है वो एक ऐसा पॉजिटिवली चार्ज मैटर है, उसमें ऐसे बीज सरीके इलेक्ट्रॉन्स हैं, और जिसको प्लम पुडिंग मॉडल भी बोला गया था, जो कि सरासर गलत है, बट पता नहीं क्यों देते हैं तो हमने लिखा दिया, ठीक है। सिंपल सी चीज़ें, ना इससे क्वेश्चन आया है ना पूछा जाता है, बट आपको पता होना चाहिए कि मूर्खताएं कहाँ से चालू हुई तब जाके फाइनल रिजल्ट है। मूर्खता तो नहीं बोल सकता यार, किसी ने सोचा भी नहीं होगा कि इतने सब एटॉमिक लेवल पे कुछ एग्जिस्ट करता है, बट इस भाई ने सोचा तो हमें समझ लेना चाहिए, ठीक है। ओके, नेक्स्ट चलते हैं रदरफोर्ड मॉडल। अब रदरफोर्ड ने कुछ थोड़ा बहुत अच्छी काम की चीज की थी, इसने बहुत अच्छा काम किया, किसके थ्रू, एक अपना अल्फा स्कैटरिंग मॉडल के through, alpha particle scattering model के थ्रू इसने बड़ा बेहतरीन काम किया था। इसने कुछ नहीं किया, मतलब कुछ नहीं किया का मतलब, आ, इसने ये बहुत अच्छा काम किया कि इसने एक अल्फा पार्टिकल की अल्फा पार्टिकल की बीम को एक गोल्ड फॉइल पे, एक गोल्ड फॉइल पे प्रोजेक्ट किया। किस पे प्रोजेक्ट किया? गोल्ड फॉइल पे प्रोजेक्ट किया यहाँ पे, ठीक है। बहुत सारी ऐसे अल्फा पार्टिकल्स थे, उनको प्रोजेक्ट किया। और उसके बाद फिर इसने क्या नोटिस किया, यहाँ पे उसने चारों तरफ स्क्रीन लगा दी, यहाँ पे उसने चारों तरफ स्क्रीन लगा दी, ठीक है, चारों तरफ इसने स्क्रीन लगा दी। ओके, अब स्क्रीन ने क्या किया, स्क्रीन ने बेसिकली देखा कि कुछ कुछ अल्फा पार्टिकल इधर गए, कुछ अल्फा पार्टिकल इधर गए, कुछ अल्फा पार्टिकल इधर गए, और मैक्सिमम तो भाई सीधे के सीधे निकल गए, ठीक है, और दो चार ऐसे भी थे जो ऐसे वापस चले गए। समझ रहे हो बात को? मैक्सिमम तो सीधे निकल गए, थोड़े बहुत इधर उधर डिफ्लेक्ट हुए और कुछ बहुत कम, बहुत कम सीधे रिबाउंड बैक कर गए, बहुत कम रिबाउंड बैक कर गए, ठीक है। अब ये ऑब्जर्वेशन किया किसने, रदरफोर्ड ने। इसके बेसिस पे उसने कुछ बहुत अच्छे कंक्लूजन्स निकाले। क्या कंक्लूजन्स निकाले, देखो कुछ इस तरीके का। अल्फा पार्टिकल डाला, अब अल्फा पार्टिकल में से बहुत कम, जैसे मैंने बोला ये वाला जो अल्फा पार्टिकल था वो ऐसे पलट के ऐसे पीछे की तरफ जाने लगा, ये वाला जो था वो ऐसा गया और इधर निकल गया, ठीक है, ये वाला जो था वो ऐसा गया और इधर चला गया, ठीक है, ये वाला इधर गया और इधर निकल आया। सिमिलरली यही सीन हुआ, ठीक है, और बाकी इधर इधर जो थे वो तो भाई सीधे के सीधे ही निकल गए। यहाँ से उसने ये चीज पता करी, कुछ बहुत अच्छे अच्छे ऑब्जर्वेशन ये लिए कि ये बोला कि most of the alpha particle तो भाई स्ट्रेट अवे निकल गए, some of them deflected through some angle जैसा दिखाया, कुछ बहुत ही फ्यू पूरा पूरा का पूरा आपका वन एटी डिग्री से, और वेरी फ्यू 180 डिग्री से हो गए और very few more than 90 degree से डिविएट हुए, ठीक है। अब, अब इस पे वो कंक्लूजन देने लग गया। कंक्लूजन क्या देने लग गया, इसने बता दिया कि भाई देखो एक एटम में मैक्सिमम स्पेस जो है वो खाली है, मैक्सिमम स्पेस खाली है, उसमें क्या है, इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट चीज उसने क्या बोली कि इसमें बहुत छोटा सा वॉल्यूम जो है वो पॉजिटिव चार्ज से भरा हुआ है, जिसे हम न्यूक्लियस भी जानते हैं, जहां पे पूरा का पूरा पॉजिटिव चार्ज रिसाइड करता है, पूरा का पूरा पॉजिटिव चार्ज क्या करता है, रिसाइड करता है, और वो सबसे हैवी है, वो सबसे हैवी है क्योंकि गोल्ड की फॉइल ली थी, गोल्ड के फॉइल का न्यूक्लियस बहुत हैवी होता है, ठीक है, बहुत हैवी होता है, और यही रीजन भी था उसका यूज करने का, उसको एक हैवी न्यूक्लियाई चाहिए था जिससे अल्फा पार्टिकल पे वो इफेक्ट देख पाए, ठीक है। सो बात यही है कि उसने फाइनली कंक्लूजन किया कि most of the space in an atom is vacant, most of the mass, entire, almost entire mass of the atom stays inside a very small volume known as the nucleus, जिसमें पॉजिटिव चार्ज है पूरा का पूरा। और उसी के बेसिस पे कुछ और भी बहुत सारी बातें की। अब सबसे एक, एक, एक बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट कंक्लूजन और क्वांटिटेटिव रिजल्ट ये था कि जो number of, number of scattered particles है पर यूनिट एरिया, वो आपके स्कैटरिंग एंगल से रिलेटेड थे। स्कैटरिंग एंगल मतलब ये वाला एंगल, जो भी स्कैटरिंग एंगल हो रहा है क्यू, यहाँ सीधे से कितना हो गया, इधर क्यू एंगल सीधे जाना चाहिए था ना, वो क्यू एंगल ऐसे स्कैटर हो गया। तो इसका एक रिलेशन था, n is inversely proportional to sine raise to the power four q by two, n is inversely related to sine raise to the power four q by two, जहां पे q क्या था आपका, वो एंगल था, वो एंगल था जिससे वो स्कैटर हो गया। तो जो ज्यादा नंबर के पार्टिकल्स थे, ज्यादा पार्टिकल्स थे, वो कम एंगल से स्कैटर हुए, ठीक है, वो क्या हुआ, कम एंगल से स्कैटर हुए, समझ रहे हो बात को। और जैसे जैसे तुमने एंगल बढ़ाते गए तो नंबर ऑफ पार्टिकल्स भी कम होते गए, समझ रहे हो। तो देखो जब Q की वैल्यू बहुत कम थी, मतलब स्कैटरिंग एंगल जैसे कि इनके साथ हो रहा था, मैक्सिमम तो ऐसे सीधे निकल जा रहे थे ना, क्योंकि पूरा स्पेस तो खाली पड़ा हुआ है, तो मैक्सिमम तो बहुत कम एंगल से स्कैटर हुए, हुए ही नहीं। और फिर थोड़े बहुत जैसे जैसे एंगल बढ़ता गया, बहुत कम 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 होते गए, जो कि किसी पर्टिकुलर एंगल से हुए। और ऐसा भी सिनेरियो बना कि जब Q की वैल्यू कितनी हो गई, Q की वैल्यू हो गई इन्फिनिटी, मतलब नंबर ऑफ पार्टिकल जीरो ही, मतलब उतने एंगल पे कुछ है ही नहीं, समझ रहे हो, मतलब 180 पे बहुत ही कम पार्टिकल। तो ये एक तो पहला कंक्लूजन हुआ, ये पॉइंट नंबर वन जिसको समझना है हमें, नंबर ऑफ पार्टिकल्स का रिलेशन कैसा है स्कैटरिंग एंगल से। नेक्स्ट जो एक पॉइंट समझना है वो समझना होता है minimum distance, distance of closest approach क्या होता है। तो डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच समझना बड़ा आसान है यार। देखो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन है, ये देखो जरा, ये इलेक्ट्रॉन है, सॉरी इलेक्ट्रॉन नहीं, अल्फा पार्टिकल है, ये अल्फा पार्टिकल है, ठीक है। यहाँ से ऐसे चला, इसके पास एक वेलोसिटी थी v, यानी इसके पास एक काइनेटिक एनर्जी थी, ये ऐसे चला, इसकी स्पीड कम होती गई, कम होती गई, कम होती गई, और यहाँ पे आया तो इसकी स्पीड क्या हो गई, जीरो। तो जब यहाँ पे आया तो इसकी पूरी एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी किसमें कन्वर्ट हो गई है, पोटेंशियल एनर्जी में। तो बस इसकी पूरी काइनेटिक एनर्जी को यहाँ पोटेंशियल एनर्जी से बराबर कर दो और जो आंसर आएगा वही बता देना, वही है आंसर मेरा डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच का। देखो यहाँ पे दिया हुआ है कि पूरी की पूरी energy half M V square थी, हाफ एम वी स्क्वायर किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, K Z Z E into two E, Z E into two E. Two E क्यों, टू ई क्यों, क्योंकि अल्फा पार्टिकल पे टू ई चार्ज होता है और जेड ई चार्ज किस पे होगा, गोल्ड फॉइल के न्यूक्लियस पे, ठीक है। तो ये होगा K Q one Q two upon R naught, R naught whole square नहीं, आर नॉट, ये होता है पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है। और आर नॉट क्या हो जाएगा, आर नॉट हो जाएगा मेरा डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच। तो आर नॉट की वैल्यू कितनी आ रही है भाई लोग, आर नॉट की वैल्यू आ जाएगी, देख लो, आर नॉट की वैल्यू हो जाएगी, इधर ही जाएगा, इधर जाएगा, so four K Z E square divided by M V square, ये होता है मेरा डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच। ये होता है मेरा क्या, डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच। यहाँ पे इन्होंने काइनेटिक एनर्जी की जगह बस ई ले लिया, मैंने एम वी स्क्वायर ले लिया, तो इसलिए टू ऊपर मल्टीप्लाई हुआ। ये रहा आपका आंसर, ये रहा आपका आंसर, ठीक है। कोई समस्या, कोई प्रॉब्लम बताओ, <clears throat> कोई समस्या, कोई प्रॉब्लम? अगर इसको फोर पाई एप्सिलॉन ले लोगे तो दो दो भी कैंसिल हो जाएगा, ये भी लिख सकते हो, ठीक है। तो घबराना नहीं फॉर्मूले से, ये याद रख लेना यार, तुम तो सिंपल ये याद रख लो या जो याद रखना है, कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए। पूरी की पूरी काइनेटिक एनर्जी किसमें कन्वर्ट हो गई, पोटेंशियल एनर्जी में, हो गया डिस्टेंस ऑफ क्लोज्ड अप्रोच, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है इंपैक्ट पैरामीटर का कॉन्सेप्ट। अब इंपैक्ट पैरामीटर क्या बोलता है, इंपैक्ट पैरामीटर ये बोलता है कि जो perpendicular distance of the velocity vector, मतलब सपोज करो ये मेरा न्यूक्लियस था, ये मेरा न्यूक्लियस था और ये मेरा अल्फा पार्टिकल था, ठीक है। तो ये हो गया एकदम सेंट्रल लाइन पे आ रहा है, ये न्यूक्लियस के एकदम सेंट्रल लाइन पे आ रहा है, ठीक है। और इंपैक्ट पैरामीटर बेसिकली ये है कि सपोज एक, अ, अल्फा पार्टिकल है, वो ऐसा गया और इधर चला गया, ठीक है। सो ये जो डिस्टेंस आप देख रहे हो ना, ये सेंट्रल लाइन से, जो सेंट्रल लाइन है उससे जिस पॉइंट पे अल्फा पार्टिकल मूव कर रहा है, ये कहलाता है इंपैक्ट पैरामीटर। तो इंपैक्ट पैरामीटर जो होता है, इंपैक्ट पैरामीटर होता है वो स्कैटरिंग एंगल से डायरेक्टली रिलेटेड होता है। मतलब इंपैक्ट पैरामीटर ज्यादा या अगर ये ज्यादा तो जो थीटा है वो कम हो जाता है, समझ रहे हो। देखो यहाँ पे स्कैटरिंग एंगल, एक और एक अल्फा पार्टिकल लेता हूँ, ये रहा, यहाँ पे आप देख सकते हो स्कैटरिंग, ये इंपैक्ट पैरामीटर छोटा, तो यहाँ पे जो स्कैटरिंग होगी वो कैसी हो जाएगी, ऐसी हो जाएगी। तो यहाँ देख सकते हो आप स्कैटरिंग कैसी हुई भाई, स्कैटरिंग इतने ज्यादा बड़े एंगल की हुई और यहाँ पे स्कैटरिंग छोटे एंगल की हुई, क्योंकि इंपैक्ट पैरामीटर ज्यादा था इस पर्टिकुलर सिनेरियो में, इंपैक्ट पैरामीटर ज्यादा तो स्कैटरिंग एंगल बढ़ गया, इसमें इंपैक्ट पैरामीटर छोटा तो स्कैटरिंग एंगल और ज्यादा बढ़ गया, यहाँ पे छोटा स्कैटरिंग एंगल, यहाँ पे ज्यादा स्कैटरिंग एंगल। समझ रहे हो बात को, क्लियर है? तो यहाँ पे आप देख सकते हो बी जो है वो cot of theta by two के डायरेक्टली रिलेटेड होता है, ठीक है। इंपैक्ट पैरामीटर स्मॉल, अगर इंपैक्ट पैरामीटर मेरा घटेगा तो थीटा मेरा बढ़ जाएगा, और इंपैक्ट पैरामीटर मेरा बढ़ेगा तो थीटा मेरा घट जाएगा। ये रिलेशन याद होनी चाहिए, ये रिलेशन समझ में भी आनी चाहिए, ये तो खास कर से B is directly proportional to cot of theta by two, ये समझ में आना चाहिए, ठीक है। तो रदरफोर्ड आपने कंप्लीट कर दिया, रदरफोर्ड कंप्लीट कर दिया। अब रदरफोर्ड की कुछ प्रॉब्लम समझो, रदरफोर्ड की प्रॉब्लम समझो। रदरफोर्ड का प्रॉब्लम ये था सबसे पहले कि, अ, ये तो कंक्लूजन हमने समझ लिए, ठीक है। ड्रॉबैक्स क्या थे? पहली बात तो ड्रॉबैक था उसका स्टेबिलिटी ऑफ एटम का, कि भाई स्टेबल नहीं है वो एटम, क्योंकि इलेक्ट्रॉन, कोई भी चार्ज पार्टिकल जब भी, अ, सर्कुलर ऑर्बिट्स में मूव करता है तो वो ऑब्वियसली एक एक्सेलरेशन में तो है, एक्सेलरेशन में तो है। कौन सी एक्सेलरेशन भाई? सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। सिंपल सा फंडा, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन में तो है, और सेंट्रीपिटल तो अभी तक खत्म हो जाना चाहिए, पूरा मैटर एंटायर यूनिवर्स खत्म हो जाना चाहिए, पर ऐसा नहीं होता। तो स्टेबिलिटी ऑफ एटम सबसे बड़ा एक ड्रॉबैक था। सेकंड ये था कि, अ, जो स्पेक्ट्रम ऑफ एटम ऑब्जर्व किया जाता है, मतलब, अ, एटॉमिक शेल्स में इलेक्ट्रॉन के ऊपर नीचे जंप करने पे स्पेक्ट्रल लाइंस निकलती हैं, वो रदरफोर्ड भाई साहब नहीं समझा पाए थे, वो रदरफोर्ड भाई साहब नहीं समझा पाए थे। तो स्पेक्ट्रम, स्पेक्ट्रल लाइंस के बारे में कोई बात नहीं हुई थी। उसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन का भी कैसा हिसाब होगा वो तक उन्होंने नहीं बताया था, उन्होंने बस बता दिया घूम रहे हैं। अब कहाँ घूम रहे हैं, शेल्स डिफाइन करो ना यार, one S two S two P ऐसे डिफाइन करके बताओ तब तो मानूँगा। तो वो भी भाई साहब नहीं डिफाइन कर पाए थे, समझ रहे हो, ब-, अच्छे से डिफाइन नहीं कर पाए थे, इसलिए प्रॉब्लम हो गई। और फिर कौन आए? आए हमारे बोर, बोर भाई साहब आए बोर करने के लिए। बोर तो नहीं, अच्छा काम किया इन्होंने यार। तो बोर ने कुछ पॉस्टुलेट दे दिए। पॉस्टुलेट्स ऐसी चीज हैं जो कि दे दो तो उसके बाद तुम उस पर क्वेश्चन नहीं कर सकते, तुम्हें बस रटना है, समझना है और उससे रिलेटेड चीजें करनी है। तो नंबर एक का पॉस्टुलेट तो उसने ये दे दिया कि भाई जिस शेल में जिस शेल में इलेक्ट्रॉन घूम रहा है वो स्टेशनरी ऑर्बिट्स कहलाते हैं, स्टेबल ऑर्बिट्स हैं। वहाँ घूमते समय वो अपनी एनर्जी नहीं एमिट करेगा, कोई ईएम वेव एमिट नहीं करेगा। तो पहला क्लॉज तो सेव हो गया कि स्टेबिलिटी ऑफ एटम पे बात आ गई। अभी क्यों ऐसा कर रहा है वो भाई एडवांस physics का कॉन्सेप्ट है, उसमें तुम मत जाओ, क्वांटम फिजिक्स के एलिमेंट पे आ जाता है मामला, जो कि हमारे सिलेबस में नहीं और हमें घुसना नहीं है। हम बस इस स्टेटमेंट को गीता का पार्ट समझ के इसको मान लेते हैं कि ये अपने सर्टन सर्कुलर ऑर्बिट में घूमते हैं जो कि स्टेबल होते हैं और इनमें घूमते समय वो एनर्जी एमिट नहीं करते। दूसरा पोस्टुलेट भैया जी ने ये दिया कि, अ, हर एक शेल जिसमें घूम रहा है इलेक्ट्रॉन उसकी एक पर्टिकुलर एनर्जी है, हर एक शेल जिसमें घूम रहा है उसकी एक पर्टिकुलर एनर्जी है, और जब भी वो एक शेल से दूसरी शेल में जंप इन करेगा, जंप आउट करेगा, तो या तो वो रेडिएशन को अब्सॉर्ब करेगा या रेडिएशन एमिट करेगा। ठीक है, तो यहाँ पे हिसाब सिंपल यही है कि जो न्यूक्लियस के पास रहता है, जो न्यूक्लियस के पास रहता है शेल, वो लोअर एनर्जी शेल रहता है, वो सबसे लोएस्ट रहता है, और जो सबसे दूर रहता है वो हाईएस्ट होता है, हाईएस्ट एनर्जी पे रहता है। ठीक है, इसके पास हाईएस्ट ही है, इसके पास लोएस्ट ही है। तो ऑब्वियसली जब हाई से लो में जंप करेगा तो एनर्जी रेडिएशन देगा, और जब लो से हाई में जंप करेगा तो एनर्जी रेडिएशन लेगा भाई, लेगा लेगा, तभी तो ऊपर जा पाएगा, लो से हाई में जाना है। ठीक है, सो ये कॉन्सेप्ट बस बोला, और जो एनर्जी रेडिएशन लेगा वो इस हिसाब से रिलेटेड रहेगा H nu equals to E two minus E one, जो भी चेंज इन एनर्जी है। ठीक है, तीसरा पोस्टुलेट ये बोल दिया कि जिन शेल्स में वो घूमता है वो शेल्स में जो एंगुलर मोमेंटम होता है वो इंटीग्रल मल्टीपल होना चाहिए एच अपॉन टू पाई का। क्या होना चाहिए? इंटीग्रल मल्टीपल होना चाहिए किसका? एच अपॉन टू पाई का, एच अपॉन टू पाई का। क्लियर है? एच अपॉन टू पाई का होना चाहिए, तभी काम बन पाएगा, तभी काम आपका बन पाएगा। ओके, सो यही बोला जो एंगुलर मोमेंटम रहेगा that should be an integral multiple of h upon two pi, यानी कि एन एच अपॉन टू पाई, जिसमें एन होता है प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, आपके के एल एम एन और शेल के हिसाब से वन टू थ्री फोर आगे की तरफ बढ़ता चला जाता है। ठीक है सर, ओके, चलो बढ़िया यार, बढ़िया सर, समझा दिया आपने तीनों पोस्टुलेट। अब इन तीनों पोस्टुलेट को यूज करके एक तो क्वेश्चन ये आ जाती है, दूसरी क्वेश्चन आ जाती है सेंट्रीपिटल फोर्स की, कि जब भी इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है सो K Z E square upon R square is equal to M V square by R. ठीक है, इन दोनों ही इक्वेशंस को यूज करके हम क्या पता करते हैं, हम बेसिकली कुछ फा-, अच्छे खासे रिजल्ट निकालते हैं। तो यानी कि सबसे पहला रिजल्ट निकालता हूँ radius of N H L, velocity of N H L, energy in N H L, इन तीनों के बारे में, omega of N H L, time period of N H L, सबके बारे में बातें करेंगे। ठीक है, सब क्या बातें करेंगे, सबसे पहले तो बता देता हूँ रेडियस। तो मैं डेरिवेशन में नहीं जा रहा हूँ, मुझे डेरिवेशन में नहीं घुसना, मुझे क्या निकालना है, रेडियस निकालना है। तो रेडियस की वैल्यू कितनी हो जाएगी, रेडियस की जो वैल्यू होती है वो हो जाती है 0.52 N square by Z. Radius of nth shell कितना होता है, 0.53 N square by Z angstrom. आपको ये याद रखना है भाई, ये याद रखना है, ये याद रखना है। अच्छा एक और चीज, जो बोहर का एटॉमिक मॉडल है, जो बोहर मॉडल है किसके लिए वैलिड है, बहुत इंपॉर्टेंट नोट, बहुत इंपॉर्टेंट नोट, ये किसके लिए वैलिड है। सो बोहर का atomic model is valid, valid Only for hydrogen atom, only for hydrogen atom और हाइड्रोजन लाइक एटम्स। अब हाइड्रोजन लाइक एटम्स मतलब एक इलेक्ट्रॉन वाले एटम, एक इलेक्ट्रॉन वाले एटम, ओके, वन इलेक्ट्रॉन एटम्स। अब वन इलेक्ट्रॉन एटम्स क्या होता है सर? वन इलेक्ट्रॉन एटम जैसे कि मान लो हीलियम है, अब हीलियम में दो इलेक्ट्रॉन है तो उसमें से एक निकाल दो, उसमें से एक निकाल दो तो क्या हो जाएगा, एच ई प्लस। बेरिलियम है, बेरिलियम सॉरी लिथियम है, लिथियम में क्या होता है तीन इलेक्ट्रॉन, लिथियम में क्या होता है तीन इलेक्ट्रॉन, दो निकाल दो, ठीक। सो ये कुछ एग्जाम्पल्स हो गए आपके उनके जहां पे बोहर का एटॉमिक मॉडल वैलिड है, बोहर का एटॉमिक मॉडल वैलिड है, इन्हीं में लग सकता है और कहीं नहीं लग सकता है। इसीलिए जेड का एलिमेंट आता है कि अगर, अ, हाइड्रोजन की बात करोगे तब तो जेड वन है, लेकिन अगर हीलियम की बात करोगे जेड टू है, लिथियम की बात करोगे जेड थ्री है, ठीक है। So R is equal to R N zero point five three N square by Z. ऐसी वेलोसिटी कितनी हो जाती है, तो वेलोसिटी हो जाती है मेरी two point two into ten raised to power six Z by N, या फिर C upon one thirty seven into Z by N. ये मेरी वेलोसिटी ऑफ एनथ ऑर्बिटल है। तो यहाँ से वेलोसिटी क्या दिखती है कि भाई वेलोसिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके, जेड बाय एन के, किसके, जेड बाय एन के। ओके, एनर्जी, एनर्जी पे आते हैं। सो एनर्जी हो जाती है minus thirteen point six Z square by N square, minus thirteen point six Z square by N square electron volt, ठीक है। एक और चीज, दो और चीज बताना चाहता हूँ, कौन कौन बाय दो कितनी आ गई, तीन, तीन लाइंस आ रही है, देख लो थ्री लाइंस आ रही है। ये रहा formula. Number of spectral lines कितनी हो जाएंगी, जहां से एन टू से एन वन पे आना है, एन टू से एन वन, ये एन टू था एन वन था, यहां से इसके बीच में देखना कितनी आ सकती है, तो N two minus N one कर दो और N two minus N one plus one कर दो, डिवाइडेड इनटू मल्टीप्लाई करके डिवाइड बाय टू कर दो, नंबर ऑफ स्पेक्ट्रल लाइंस आ जाएगी। याद रहेगा फॉर्मूला, आई थिंक सबको याद रहेगा, याद रहेगा तो भाई काम बन जाएगा। नंबर ऑफ स्पेक्ट्रल लाइंस यूं बता दोगे, यूं बता दोगे, ठीक है। सो हमने यार सबके बारे में लाइन स्पेक्ट्रा डिसाइड डिफाइन कर दिया। ये रहा मेरा लाइन स्पेक्ट्रा। अब ड्रॉबैक क्या है बोर मॉडल के, ये भी समझना है। तो देखो, this theory successful only in explaining the spectra of hydrogen and hydrogenic type atoms. बिल्कुल हाइड्रोजन और हाइड्रोजन लाइक के लिए भाई गोल्ड का, एल्यूमिनियम, इन सब का तो बताओ, इन सब का नहीं बता सकता, इन सब का नहीं बता सकता बोर मॉडल, सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये। The theory does not predict the relative intensity of various spectral lines. बहुत टाइप की स्पेक्ट्रल लाइंस होती हैं, इसने तो बस सिंपल कुछ कुछ लाइमन बाल्मर इनके बारे में डिस्कशन किया और बाकी के बारे में कोई डिस्कशन नहीं किया। Even in case of hydrogen, hydrogen के साथ भी कुछ स्पेसिफिक इफेक्ट होते हैं, एक फाइन स्पेक्ट्रल लाइंस होती हैं, कुछ इफेक्ट होते हैं, जीमन इफेक्ट और स्टार्क इफेक्ट करके, वो ये नहीं बता पाता, वो ये नहीं बता पाता, ये हाइड्रोजन के साथ भी नहीं बता पाता। तो देखो ये भी बहुत प्रॉब्लम है। Bohr theory does not indicate whether an electron from a higher energy level falls directly to the lower one or successfully through एक दो तीन ऐसे, मतलब चार पे है तो चार से डायरेक्ट एक पे आएगा या तीन पे आएगा, फिर तीन से एक पे आएगा, या फिर चार से दो पे आएगा, एक पे आएगा, कैसे आएगा कुछ नहीं बताता। उसने बोल दिया इतने स्पेक्ट्रल लाइन पॉसिबल है, तो भाई किस पे क्या फैक्टर रहेगा वो नहीं बताता। This theory can not explain the appearance of a large number of spectral lines when the source is placed under effect of electron. ये तो कर लिया। The charge distribution of the electrons comes out to be different from as assumed in this theory. बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, ठीक है। सो ये हो गए मेरे ड्रॉबैक्स ऑफ बोहर मॉडल भी।
सो आई थिंक पूरे सेशन में आप सभी को आ, सारी चीजें मिल गई यार। डुअल नेचर के सारे कॉन्सेप्ट कवर कर दिए, उसके बाद बोर एटॉमिक मॉडल पूरा कवर कर दिया, तो अब क्या बच रहा है? हो गया भाई, मैक्सिमम पोर्शन तो modern physics का इसी में हो गया है। सही बताऊं, दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन तो यहीं से आने हैं। जिसने सेशन देख लिया वो दो तीन क्वेश्चन तो डन है, एकदम डन है। एक एक चीज है यहाँ पे एनसीईआरटी, कुछ नहीं छूटा, और बहुत जल्दी बहुत ही क्विक तरीके में आपको पूरा रिवीजन भी मिल गया। तो क्या चाहिए और, बस शांति से आओ, सेशन देखो, अपना काम करते रहो, अपना रिवीजन करते रहो, फोकस्ड रहो, इधर उधर मत भटको, आपका समय बहुत कीमती है। फालतू की चीजें मत देखो, फालतू की चीजें बिल्कुल मत देखो जिससे आप डिसहार्टन हो जाओ। फोकस रखो और मन में इतना स्ट्रांग विश्वास रखो कि यार एग्जाम कोई निकाल सकता है तो बस वो मैं और कोई नहीं, ठीक है। इसी नोट के साथ यार आज का सेशन क्लोज करते हैं। मिलते हैं हम नेक्स्ट सेशन में जहां पे हम modern physics पार्ट टू करेंगे। Till then bye bye, thank you, all the best to all of you, bye bye.